नमस्कार, मैं tarun verma दिल्ली में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा ऐसे पाँच महत्वपूर्ण कारणों के बारे में जिस वजह से अक्सर लोग जिन्हें एंग्जाइटी या डिप्रेशन की बीमारी होती है या जिन्हें माइल्ड लेवल का, थोड़े स्तर का एंग्जाइटी या डिप्रेशन रहता है और वे उन कारणों की वजह से अक्सर अपना इलाज, अपना ट्रीटमेंट या जो भी मदद उनको ज़रूरी होती है वह ले नहीं पाते या वह लेने के लिए किसी प्रोफेशनल से नहीं मिलते। ऑस्ट्रेलियन ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के अनुसार सिर्फ 35% ऑस्ट्रेलियन जिन्हें एंग्जाइटी या डिप्रेशन डिसऑर्डर हैं वे इलाज लेते हैं या उनके पास इलाज किसी तरह का अवेलेबल होता है। उनका ऐसा मानना है कि ऑस्ट्रेलिया में करीब 30 लाख लोगों को एंग्जाइटी या डिप्रेशन का कोई ना कोई डिसऑर्डर है जिसका कि लेवल बहुत ही हाई है और ये सभी लोग जिनको बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी या डिप्रेशन रहता है वह कहीं ना कहीं गुमनामी में ही पीड़ित हैं, सफ़र कर रहे हैं। अगर हिंदुस्तान से इसकी तुलना की जाए तो शायद हिंदुस्तान में यह आंकड़ा कई करोड़ तक जा सकता है, क्योंकि अलग-अलग उम्र के लोगों में अलग-अलग कारणों से, अलग-अलग हालातों में, स्थितियों में किसी ना किसी तरह से एंग्जाइटी या डिप्रेशन का अनुभव लोग करते ही हैं। वह ऑस्ट्रेलियन ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स वाले बताते हैं कि उनके देश में, ऑस्ट्रेलिया में जो मेंटल हेल्थ सर्विसेज हैं उनमें बहुत ज़्यादा फंड, बहुत ज़्यादा पैसा पिछले कुछ 10 सालों में लगाया गया है और बहुत सारे लोगों को ट्रेन भी किया गया है इन सर्विसेज में। और ऑस्ट्रेलिया जो कि एक बहुत ही डेवलप्ड कंट्री है, विकसित देश है, बावजूद इसके बहुत बड़ा नंबर, बहुत बड़ी संख्या में लोग जिन्हें एंग्जाइटी या डिप्रेशन है उनको कोई हेल्प या ट्रीटमेंट मिल ही नहीं पा रही है, जबकि उन्हें इसकी बहुत ज़रूरत हो सकती है या है। अब इसकी तुलना अगर हम हिंदुस्तान जैसे किसी देश से करें जो विकासशील देश है, डेवलपिंग नेशन है, और यहाँ भी इस तरह की प्रॉब्लम्स बहुत ही ज़्यादा हैं, यहाँ पर यह आंकड़ा कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। लोगों की संख्या जो एंग्जाइटी या डिप्रेशन से पीड़ित हैं वे बहुत ज़्यादा हैं और यहाँ पैसा भी कम लगाया जाता है सरकार द्वारा मेंटल हेल्थ सर्विसेज में। हालाँकि कुछ ऐसे कारण हैं जो व्यक्ति के बस में नहीं है, जैसे सरकार ने कितने हॉस्पिटल खोले या सरकार कितनी जागरूक है या सरकार कितनी मदद कर रही है या कितने क्लिनिक या हॉस्पिटल या डॉक्टर हमारे आसपास अवेलेबल हैं। अगर इन कंडीशंस को हम छोड़ दें तो कई सारे ऐसे रीजंस हैं, कारण हैं जिस वजह से लोग खुद भी नहीं जाते ट्रीटमेंट लेने के लिए। उन कुछ कारणों पर हम बात करते हैं सबसे कॉमन, सबसे आम और सबसे बड़ा जो कारण है वह है स्टिग्मा, जो कि मेंटल इलनेस, मेंटल हेल्थ या मेंटल डिसऑर्डर से जुड़ा हुआ है। हालांकि बहुत सारे कैंपेन होते रहते हैं, कुछ ना कुछ अवेयरनेस के बारे में बातें हम मीडिया में अक्सर देखते ही रहते हैं। किसी ना किसी तरह का जब कोई घटना हो जाती है जो मानसिक स्वास्थ्य से जुड़ी है, कोई सुसाइड हो जाना सेलिब्रिटी का, या किसी सेलिब्रिटी का ये कह देना कि मुझे डिप्रेशन या बाइपोलर डिसऑर्डर था, तो अक्सर बहुत से लोगों में थोड़ी जागरूकता आ जाती है। पर बावजूद इन सब चीज़ों के लोगों में डर बहुत है कि अगर हमें मेंटल इलनेस या मेंटल डिसऑर्डर का कोई डायग्नोसिस मिल गया तो उसके परिणाम क्या होंगे, कैसे हम उससे डील करेंगे और किस तरह से लोगों को हम बता पाएंगे या लोगों के साथ शेयर कर पाएंगे, लोग किस तरह से रिएक्ट करेंगे, बाहर के लोगों का तो छोड़ें, घर के लोग किस तरह से रिएक्ट करेंगे, वो किस तरह से डील करेंगे। तो ये जो स्टिग्मा है कि हमें किसी को नहीं बताना, हमारी इस प्रॉब्लम के बारे में किसी को पता ना चल जाए, ये स्टिग्मा जो है ये बहुत बड़ा एक कारण है जिस वजह से लोग मेंटल हेल्थ ट्रीटमेंट लेने नहीं जाते। स्टिग्मा बहुत बड़ा है, शहरों में भी है, गांवों में भी है, छोटे बड़े हर तरह के इलाके में होता है और इस वजह से लोग इस प्रॉब्लम के लिए अक्सर हेल्प लेने नहीं जा पाते। दूसरा एक बड़ा आम कारण है, बहुत ज़्यादा दिखाई देने वाला कारण है स्टिग्मा के बाद, मतलब अगर हम कहें कि स्टिग्मा अगर नहीं भी है तो क्या कारण हो सकता है, वह है डिनाइल, अस्वीकृति, नॉन एक्सेप्टेंस। कुछ लोग जानते हैं कि एंग्जाइटी डिप्रेशन है पर फिर भी ये स्वीकारते नहीं है कि ये कोई बीमारी हो सकती है, या वो एंग्जाइटी या डिप्रेशन की समस्याओं को इतना सीरियसली लेते ही नहीं या इतना इंपॉर्टेंट मानते ही नहीं, और वो ये नहीं समझते इस वजह से कि इसके लिए मुझे कोई हेल्प की ज़रूरत है, मुझे इसके लिए किसी प्रोफेशनल या किसी थेरेपिस्ट या किसी डॉक्टर के पास जाना चाहिए। वे या तो एंग्जाइटी और डिप्रेशन को स्वीकारने में किसी तरीके की कमज़ोरी मानते हैं या किसी तरीके से वो ये मान के चलते हैं कि हमें कैसे हो सकती है ये बीमारी, ये तो दूसरे को होती है, ये तो दूसरे के घर में होती है, दूसरे लोगों को है, उनके साथ कुछ ऐसा हुआ होगा, उनकी ये प्रॉब्लम जो थी एक बीमारी का रूप ले गई, हमारी प्रॉब्लम बीमारी नहीं है, हमारी प्रॉब्लम ये कोई बड़ी सीरियस नहीं है, इसको तो मैं आम तौर पे डील कर ही लेता हूँ या कर ही लेती हूँ, इससे तो मैं थोड़ा बहुत जूझ ही सकती हूँ, जूझ ही लेती हूँ, आखिर क्या किया जा सकता है, नहीं मैं इसका ट्रीटमेंट नहीं लूँगी, मुझे पता है मुझे क्या करना है, सो मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। अक्सर इस तरह के विचार रोक देते हैं ट्रीटमेंट लेने से। फिर तीसरा सबसे बड़ा कारण आता है जानकारी, इंफॉर्मेशन, एंग्जाइटी और डिप्रेशन के बारे में। कई बार हमें पता ही नहीं होता कि जो प्रॉब्लम्स हम फेस कर रहे हैं वो एंग्जाइटी है या वो डिप्रेशन है, हम उसे कोई और कारण मान लेते हैं। जैसे एंग्जाइटी में अक्सर फिजिकल सिम्टम्स आते हैं तो हमें लगेगा कि ये तो कोई हार्ट की या कोई और प्रॉब्लम हो सकती है। डिप्रेशन हम अक्सर कारण नहीं देख पाते या हम ये नहीं देख पाते कि ये डिप्रेशन है, बस हमें ये लगता है कि कुछ लोगों से बात करना या मिलना जुलना हमें जस्ट पसंद नहीं है क्योंकि वो लोग ठीक नहीं हैं। इस तरह के कुछ कारणों की वजह से हम अक्सर किसी और पहलू पर, किसी और फैक्टर पर, एट्रीब्यूट पर अपनी प्रॉब्लम को डाल देते हैं और हम कहते हैं ये तो किसी दूसरे कारण की वजह से है, ये तो कुछ और है, ये एंग्जाइटी या डिप्रेशन नहीं है। तो हमें उस केस में पता ही नहीं होता कि ये लक्षण एंग्जाइटी के हो सकते हैं या डिप्रेशन के हो सकते हैं। इस मामले में हम डिनाइल नहीं देखते, क्योंकि डिनाइल है जहाँ हमें बताया गया है, जहाँ हमें पता है हमें प्रॉब्लम है, हमें एंग्जाइटी है, बट हम इलाज नहीं लेना चाहते क्योंकि हम मानते नहीं हैं कि वो प्रॉब्लम बीमारी हो सकती है। यहाँ पर हमें पता ही नहीं है कि जो हमारे साथ हो रहा है वो एंग्जाइटी या डिप्रेशन हो सकता है। इसके कुछ कारण ये हो सकते हैं, जैसे कल्चरल फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे घर में कोई व्यक्ति रहे हैं जिनको बहुत फिजिकल प्रॉब्लम रही है तो हम अक्सर फिजिकल सिम्टम को कोई फिजिकल बीमारी समझ लेंगे, या किसी तरह के लैंग्वेज बैरियर्स होते हैं। अक्सर हम एंग्जाइटी या डिप्रेशन के सिम्टम्स को बहुत ओवरलैप करता हुआ देखते हैं बहुत सारे दूसरे हेल्थ कंडीशंस के साथ, तो हमें लगता है कि ये जो सिम्टम्स हैं ये तो दूसरी हेल्थ कंडीशंस में भी मिलते हैं, तो ये एंग्जाइटी नहीं, ये तो कोई फिजिकल सीरियस इलनेस होगी। कुछ लोगों के पास जानकारी होती भी है, मानते भी हैं कि वो डिप्रेशन एंग्जाइटी जैसी प्रॉब्लम होती है, पर वो सोचते हैं कि ये तो चली जाएंगी फीलिंग्स, थोड़ा बहुत टाइम और देख लो, हर एक की लाइफ में थोड़े बुरे दिन तो आते ही हैं। अक्सर डिप्रेशन और एंग्जाइटी को लाइफ के कुछ डिफिकल्ट हार्ड फेजेस या हार्ड टाइम्स के तौर पे मान लिया जाता है। ऐसे में भी हम अक्सर इग्नोर कर देते हैं। उस केस में हम ये नहीं देखते कि एंग्जाइटी हो रही है या डिप्रेशन हो रहा है, बट वो एक बीमारी हो सकता है, डिसऑर्डर हो सकता है, तो हमें लगता है तो सामान्य सी प्रॉब्लम है, निकल जाएगी। पर अक्सर हम ये नहीं देख पाते कि ये प्रॉब्लम सीरियस हो जाने की वजह से लंबे टाइम में अगर ट्रीट ना की गई, एक्नॉलेज ना की गई, तो ये बढ़ जाने की वजह से और कई खतरे ला सकती है। या तो हमारा ठीक होना ही मुश्किल हो जाएगा, या फिर सुसाइडल टेंडेंसीज, या फिर हम कुछ और बिहेवियर्स डेवलप कर लेंगे। चौथा एक महत्वपूर्ण कारण है ट्रस्ट, भरोसा, विश्वास। थेरेपिस्ट या किसी डॉक्टर या किसी साइकाइट्रिस्ट के पास जाके अपनी मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम्स को डिस्कस करने के लिए बहुत करेज और बहुत भरोसा चाहिए होता है कि सामने वाला व्यक्ति स्ट्रेंजर है, उसके साथ अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स, लाइफ की प्रॉब्लम्स, रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स या कुछ और फीलिंग्स शेयर करना क्या सेफ रहेगा, क्या उसके साथ बात करने में हम कंफर्टेबल हो पाएंगे, क्या हम सारी बात उसको बता पाएंगे, वो किस तरह के सवाल पूछेंगे, कहीं वो ऐसे सवाल ना पूछ लें जिनका हम जवाब देना ही नहीं चाहते या जिसे हम शेयर ही नहीं करना चाहते। तो बहुत हिचक होती है बात करने में, किसी स्ट्रेंजर को अपनी बातें बताने में, अपनी प्राइवेट फीलिंग्स के बारे में बताने में, जो साथ ही साथ ये भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती हैं कि हम उन फीलिंग्स को फेस नहीं करना चाहते, बट शायद therapy में हमें वो सारी फीलिंग्स फेस करनी पड़े, उनके बारे में बात करनी पड़े। तो बड़ा घबरा जाते हैं हम इस बारे में जब हमें देखने में आता है कि हमें तो एंग्जाइटी की कई सारी फीलिंग्स के बारे में बात करनी पड़ेगी, ये तो मैं हमेशा दबाती आई थी या छुपाती आई थी, तो मुझे तो बात नहीं करनी थी, बट मुझे यहाँ therapy में उन पर बात करनी पड़ रही है। हालांकि उस केस में हम ये नहीं समझ पाते कि कहीं ना कहीं थेरेपिस्ट के लिए या डॉक्टर के लिए या साइकोलॉजिस्ट या साइकाइट्रिस्ट के लिए इन प्रॉब्लम्स को पूछना इसलिए ज़रूरी है ताकि वो आपकी कंडीशन को ज़्यादा बेटर वे में समझ पाएंगे, ज़्यादा बेहतर तरीके से आपके बारे में एक नज़रिया बना पाएंगे, आपके ट्रीटमेंट को ठीक तरीके से डिज़ाइन कर पाएंगे, आपको किस तरह से क्या काउंसिल करना है, क्या therapy देना है उसके बारे में सही तरीके से गाइड कर पाएंगे, या खुद भी उनको क्लियर आइडिया मिलने के लिए आपकी प्रॉब्लम के बारे में आपसे कई सारे सवाल करने ज़रूरी होते हैं। इस वजह से वे अक्सर बहुत सवाल भी करते हैं, पर हमें अक्सर डर रहता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारी जो पर्सनल प्रॉब्लम्स हैं या इन्फॉर्मेशन है वो लीक कर दी जाएं, क्या वो कॉन्फिडेंशियल रहेंगी, कहीं ऐसा तो नहीं हमारे घर के दूसरे लोगों को बता दी जाएंगी या हमारे friends को या किसी रिलेटिव को बता दी जाएंगी, डॉक्टर का और लोगों के साथ भी कांटेक्ट है, कहीं वो औरों को ना बता दे। ये भी डर कई लोगों में अक्सर बना रहता है, जिस वजह से वो अक्सर डॉक्टर से या किसी थेरेपिस्ट से मिलना नहीं चाहते। तो ये बात उस केस में समझना ज़रूरी है कि डॉक्टर अगर सवाल पूछता है या जानकारी लेता है, वो इसलिए नहीं लेता कि वो जज करेगा, या वो इसलिए नहीं लेता कि आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वो दूसरों से लीक कर देगा या दूसरों से डिस्कस करेगा और ताकि दूसरे जो हैं वो आपके बारे में या आपकी किसी इन्फॉर्मेशन को सुन के वो चौंकन्ने हो जाएं या किसी तरह से आपकी रिलेशनशिप पे इफेक्ट हो, ऐसा नहीं होता। तो ना थेरेपिस्ट जज करेगा, ना वो आपकी इन्फॉर्मेशन का मिसयूज़ करके दूसरे को बताएगा, जिससे कि आपकी उसके साथ ट्रीटमेंट पर असर पड़े या आपका जो कॉन्फिडेंस है या आपका जो ट्रस्ट है उस पर वो ब्रेक हो। हालांकि किसी किसी सिचुएशन में कुछ कुछ बातें डिस्कस करना ज़रूरी होता है, बट कोई भी अच्छा थेरेपिस्ट या डॉक्टर अक्सर आपका कंसेंट लेकर ही कोई भी बात करेगा या ग्रुप में बैठकर ही वो उस बारे में बात करेगा। पांचवा और महत्वपूर्ण कारण है होपलेसनेस। उम्मीद नहीं रहती हमें कि हम ठीक हो जाएंगे, उम्मीद नहीं रहती हमें कि हमारी कंडीशन में कुछ बेटरमेंट हो सकता है, कुछ इम्प्रूवमेंट हो सकता है। बहुत लंबे समय से कई बार हम बीमारियां या कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं और कई बार हम बहुत सारे ट्रीटमेंट्स किसी ना किसी तरह के ले भी चुके हैं, खुद भी अपनी मदद कर चुके हैं, दूसरों से भी पूछ चुके हैं, तो एक उम्मीद नहीं रहती कि मुझे कुछ फ़ायदा हो सकता है therapy या ट्रीटमेंट से, या मेरा कुछ बेहतरी होगी या फ्यूचर में कुछ अच्छा है। खासकर डिप्रेशन में तो होपलेसनेस का सिम्टम होता ही है, तो उस केस में तो ट्रीटमेंट के प्रति भी व्यक्ति होपलेस हो जाता है, जैसे अपने लाइफ के बाकी एरियाज़ के प्रति है। सो, अक्सर एंग्जाइटी और डिप्रेशन जो इतने डिसेबलिंग हो जाती हैं, इतना लाचार कर देती हैं और इतना ज़्यादा हमारे को इमोशनल इम्पैक्ट उनका फील होता है, इमोशनली हम इतने ज़्यादा ओवरवेलम हो जाते हैं, हावी हो जाती हैं भावनाएं हम पर, जिस वजह से हम अक्सर होपलेस हो जाते हैं कि फ्यूचर में कोई तरीका नहीं है जिससे हम इन प्रॉब्लम्स को बहुत सॉल्व कर पाएँ या किसी की मदद से सॉल्व कर पाएँ। कोई क्या मदद कर देगा, कितना मदद कर देगा, आफ्टर ऑल वो कोई हमारी पर्सनल लाइफ के बारे में ज़्यादा तो जानता नहीं है, ना ही वो हमारे पर्सनल लाइफ के बारे में कुछ ज़्यादा उसमें कुछ इन्वॉल्वमेंट हो सकती है उस व्यक्ति की, तो ऐसे में किसी को कुछ बताना उसका क्या फ़ायदा, कोई उम्मीद नहीं है, ये प्रॉब्लम्स तो ऐसी ही रहेंगी, मुझे ऐसे ही इनको झेलना पड़ेगा। तो इस तरीके से एक पैसिमिज्म सा आ जाता है, अकेलापन सा डेवलप हो जाता है, आइसोलेटेड हो जाते हैं, अकेले में हम इन तरीके के सिम्टम्स को महसूस और एक्सपीरियंस करते रहते हैं और अंदर ही अंदर ये प्रॉब्लम्स कहीं ना कहीं इस वजह से और ज़्यादा सीवियर होने लगती हैं और ज़्यादा हमारे डिप्रेशन और एंग्जाइटी को बढ़ावा मिलने लगता है इन फीलिंग्स की वजह से। कोई और बीमारी के लिए हम अक्सर डॉक्टर के पास जाना प्रेफर करते हैं क्योंकि हमें पता है तो फिजिकल प्रॉब्लम है, चले जाते हैं, बात कर लेते हैं। पर एंग्जाइटी डिप्रेशन क्योंकि ये साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं, जिस वजह से एंग्जाइटी या डिप्रेशन का सिम्टम खुद ही कारण बनता है कि हम ट्रीटमेंट लेने ना जाएं। मतलब जैसे एंग्जाइटी में हम हिचकते हैं, अवॉइड करते हैं, दूर रहने की कोशिश करते हैं, डरते हैं, रेजिस्ट करते हैं किसी भी तरीके के बदलावों को, कोई भी स्ट्रेस को, कोई भी परेशानी को हम अवॉइड करने की कोशिश करते हैं, उससे बचने की कोशिश करते हैं, इसी तरह हम ट्रीटमेंट से भी बचने की कोशिश करते हैं, कहीं ना कहीं दूर रहने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ट्रीटमेंट मतलब एक तरह का स्ट्रेस। क्यों? क्योंकि अपने बारे में बात करनी है, डॉक्टर की सजेशंस सुननी है, उनको इम्प्लीमेंट करना है, फिर कोई ना कोई टास्क डॉक्टर देगा वो भी करना है। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं एंग्जाइटी और स्ट्रेस बिल्डअप करती हैं। इस वजह से हम, जैसा कि हमारा एंग्जाइटी का नेचर है, उसी तरह से हम ट्रीटमेंट को भी अवॉइड करने की कोशिश करते हैं। साथ ही डिप्रेशन में अगर हम देखें, वहाँ भी ये चीज़ देखने में आती है। मतलब डिप्रेशन खुद ही कारण बनता है ट्रीटमेंट अवॉइड करने का। कैसे? डिप्रेशन में हम होपलेस होते हैं, हमारे अंदर मोटिवेशन की कमी होती है, हमारे अंदर इच्छा शक्ति की कमी हो जाती है, हमारे अंदर एफर्ट लेने में या किसी भी तरीके का प्रयास करने में मुश्किल आती है, थकान होने लगती है। तो ट्रीटमेंट लेना भी एक तरीके का एफर्टफुल वर्क है, मतलब उसमें बहुत प्रयास करने पड़ेंगे, उम्मीद जगानी पड़ेगी, अपने को बहुत मोटिवेट करना पड़ेगा, कोशिशें करनी पड़ेंगी, छोटी-छोटी चीज़ों से खुशी ढूंढनी पड़ेगी। ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं बड़ी मुश्किल लगती हैं। तो इस वजह से भी therapy या ट्रीटमेंट को अवॉइड करना स्वाभाविक सी बात हो जाती है। तो कहीं ना कहीं ये लक्षण या ये बीमारियां खुद ही कारण है ट्रीटमेंट को अवॉइड करने के। हालांकि अगर हम ये समझते हैं, जानते हैं, तो हमें प्रयास ज़रूर करने चाहिए, कोशिश ज़रूर करनी चाहिए कि ट्रीटमेंट की तरफ आगे बढ़ें। ये कोई बहाना नहीं होना चाहिए या ये कोई बड़ा कारण नहीं होना चाहिए कि भाई हमें तो एंग्जाइटी है इसलिए हम लेंगे नहीं ट्रीटमेंट, भाई हम तो डिप्रेस्ड हैं इसलिए हमारे को तो ट्रीटमेंट लेने में इच्छा ही नहीं हो रही है। नहीं, ये जागरूकता के लिए बताया जा रहा है। मतलब हाँ, ये भी एक कारण हो सकता है कि डिप्रेशन एंग्जाइटी खुद भी प्रॉब्लम क्रिएट करें ट्रीटमेंट लेने में, बट इसका मतलब ये नहीं कि इसका ट्रीटमेंट ही अवॉइड कर दिया जाए। नहीं, ट्रीटमेंट की तरफ बढ़ना ज़रूरी है। इसलिए हम क्या कर सकते हैं, हम फैमिली या friends, परिवार में या किसी दोस्तों की सहायता ले सकते हैं जिनका बहुत बड़ा रोल होता है, जिनकी बहुत बड़ी भूमिका होती है हमारे को अक्सर मोटिवेट करने में एंग्जाइटी या डिप्रेशन के इलाज के लिए। क्योंकि आमतौर पे हमारे आसपास के लोग इतने सपोर्टिव हो सकते हैं या होते हैं कि वो जानते हैं और समझते हैं इस बात को कि एंग्जाइटी और डिप्रेशन कितनी सीरियस हो सकती हैं। उन्होंने आपको बहुत क्लोजली ऑब्जर्व किया होता है, उन्होंने देखा होता है आपके साथ किस तरह की प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो वो अक्सर आपका ध्यान रखने में, आपको मॉनिटर करने में, आपसे बातचीत करने में एफर्ट लेते हैं और वो आपको मोटिवेट करते हैं कि आप ट्रीटमेंट लें और रेगुलरली लें। इसलिए कुछ लोगों को इन्वॉल्व करना अपने ट्रीटमेंट में, फैमिली को या friends को, ये एक ज़रूरी हिस्सा हो सकता है ट्रीटमेंट का। कुछ लोगों के लिए बहुत चैलेंजिंग हो सकता है क्योंकि लोनलीनेस या friends का ना होना ये एक आम समस्या हो सकती है। पर फिर भी अगर हमें कहीं से कोई सपोर्ट मिलता है जिससे कि हमारे को ट्रीटमेंट में आगे बढ़ने में मदद मिल सकती है और हम हमारे अंदर थोड़ा जोश आ सकता है, हम थोड़ा सा पॉजिटिव फील कर सकते हैं, तो इसकी तरफ हमें आगे बढ़ना चाहिए।
सपोर्ट कैसा होता है अक्सर जो फैमिली या फ्रेंड से लिया जाता है, उसमें कोई हमें सुनता है बिना किसी जजमेंट के, हमारी प्रॉब्लम को समझने की कोशिश करता है, हमारी मदद करने की सही नीयत से कोशिश करता है, हमें सही हेल्थ प्रोफेशनल की तरफ जाने के लिए मोटिवेट करता है और उसका हमें बताता है, उसके बारे में ज्ञान देता है, जानकारी देता है, हमारे लिए केयर दिखाता है, कंसर्न और चिंता रखता है, हमारे को शांत रखने में मदद करता है, साथ ही साथ हमारे प्रॉब्लम की confidentiality मेंटेन करने की भी गारंटी वहाँ होती है, मतलब उसका भरोसा दिखाया जाता है और इसी के साथ हमारा उस व्यक्ति के ऊपर विश्वास, ट्रस्ट अच्छा बन सकता है। इसलिए इन लोगों की अपने लाइफ में जो क्लोज लोग हैं उनकी मदद लेना ज़रूरी है और लिया जाना चाहिए। बहुत से ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं एंग्जाइटी और डिप्रेशन के लिए, therapy भी अवेलेबल है, medicines भी अवेलेबल हैं, ऑल्टरनेटिव टेक्निक्स जैसे कि योगा, मेडिटेशन या कुछ लाइफस्टाइल मैनेजमेंट टेक्निक्स भी हेल्प करती हैं और डिप्रेशन और एंग्जाइटी तो खासकर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं लाइफस्टाइल टेक्निक्स को लेकर। सो कम से कम किसी एरिया में हमें अपने लिए, अपनी मदद के लिए कदम उठाने चाहिए और जो भी पॉसिबल या जो भी हमारे लिए हेल्पफुल ट्रीटमेंट है उसकी तरफ हमें बढ़ना चाहिए। थोड़ी सी कोशिशों से धीरे धीरे हम आगे अपनी एंग्जाइटी या डिप्रेशन को मैनेज करने में सफल हो सकते हैं। हालांकि ये नहीं कहा जा सकता कि उसे पूरी तरह से क्योर कर सकते हैं, कुछ केसेस में क्योर नहीं हो पाता, पर अच्छा मैनेजमेंट हो ज़रूर सकता है। तो अपने आसपास देखें, जो भी अच्छी हेल्प या अच्छा ट्रीटमेंट अवेलेबल हो उसे लें, उसकी तरफ आगे बढ़ें ज़रूर। मैं ये वीडियो अब यहीं समाप्त करता हूँ। उम्मीद है आपको ये सारी जानकारी बहुत काम आएगी, पसंद आएगी, आपको इससे फ़ायदा होगा, आप और लोगों से भी इसको शेयर करेंगे। मेंटल हेल्थ के बारे में जागरूकता भी ज़रूरी है और उसके लिए अगर कोई हेल्प चाहिए तो उसे अप्रोच करना भी ज़रूरी है। इस चीज़ को समझें, इसकी इम्पोर्टेंस को जानें, ध्यान दें इस पर। मैं आगे और इस संबंध में वीडियोस बनाऊंगा। आप वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए मेरा चैनल, क्योंकि आप ही की तरह और लोगों को भी फ़ायदा होगा अगर वे इस वीडियो को देखेंगे। और क्योंकि आप चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो के बारे में जानकारी मिलेगी। वो जब सर्च करेंगे यूट्यूब पे या किसी और तरह से तो उनको इस वीडियो की सजेशंस आमतौर पे मिल जाया करेंगी अगर आप सब्सक्राइब करते हैं। तो आप कहीं ना कहीं मुझे भी फेवर करते हैं सब्सक्रिप्शन देकर, साथ ही साथ आप और लोगों को भी जो आप ही की तरह एंग्जाइटी या डिप्रेशन से थोड़े परेशान रह सकते हैं उनको भी मदद मिलेगी। धन्यवाद।